नमस्कार दोस्तों ये मैंने सौब क्लूस के उपर से ये नौकिया का एक फ़ं मगवाया है slider type है ठिक है ये मुझे मिला है बारा सो रपिया में मिल गया है बारा सु रपिया में अवेलेबल हुआ है इस में वो जो multimedia phone multimedia है लेकिन वो button type है उसमें slider है slider को उपर में slide करना है और फिर बार में अगा बाकी जो फन संग है तो यह एज़िटी से रहते है लेकिन यह जो font जो है उसका मतलब यह यहाँ पर price वगरा लिखा हुआ है इसके साथ जो भी लाया है वो है यह box है ठीक है box को unbox कर दिया जाए अरिजनल पेकिंग वाला एक box है ठीक है seal pack है नौकिया का है मतलब यहाँ पर quality का तो मतलब कोई issue ही नहीं यह देखे seal है पुरा box जो है seal pack मिल गया है अब मैं इसको जो original box है उसको unboxing कर देता हूं यह seal जो है उसको मैं यहाँ से remove कर देता हूं ताकि अंगर का जो handset है उसको हम देख सकते है quality का तो मैं पहले ही बुला कि नौकिया नाम ही काफी है तो वो कोई question है नहीं लेकिन यह जो phone है उसके मतलब slider type है काफी compact है और मुझे मतलब कुछ attractive लगा काफी इसके लिए मैंने उसको सब कुछ से मंगवाया हुआ है यह आप देख सकते हो कि box completely sealed है ठीक है यह मैंने open किया ठीक है यह mobile जो है actually यह pink color के आगे का जो body है वो pink color में है ठीक है यह इस तरह से slide होता है यह ऐसा ठीक है completely multimedia phone है इसमें मतलब ऐसा net set सब चलेगा लेकिन screen size छोटी होने के वाज़े से दोस्तों यह सब मतलब नहीं हो सकता है इसका यह charger है charger ठीक है इसमें वो 3.5 mm का जो jack आता है उससे छोटा वाला jack लगेगा यह मतलब जो charger आया है वह उसके साथ connect होगा इसमें वो c type या जो अभी samsung वगरे फॉन में जो charger का कैबल आता है उस तरीके का नहीं है यह इसके साथ आई हुई बैटरी है बैटरी भी sealed है देखिए ठीक है तो यह बैटरी मैं यहां से open कर देता हूँ और mobile के अंदर में insert कर दूँगा ताकि वो on करके भी आपको दिखाता हूँ मैं ठीक है यह बैटरी है as usual मतलब यह Nokia का original battery है इसमें मतलब यह नहीं है कि इसका back panel open कर देते है back cover यह देखिए मैं back cover open किया अब इसके अंदर में यह battery मुझे insert कर देता हूँ यहां पर single sim है दोस्तो यह dual sim वाला नहीं है single sim लगेगा और यह battery मैं इंसर्ट कर दी है ठीक है जी यह cover भी लगा देता हूँ फिर बाद में जब sim डालना होगा तो मैं उसको रिमो करके battery रिमो करके फिर sim डाल दूँगा अब इसको एक बार open on करके देख लेते हैं यह power button है power button को मैंने hold किया for the few seconds तो यह देखिए Nokia का जो है वो symbol आ गया है ठीक है Nokia connecting people वो दो hand जो आता है आमने सामने से वो आ गया है यह बाकी क्या तो अभी settings वगरा है ठीक है जी अभी मैंने SIM तो अंदर insert किया नहीं है ठीक है लेकिन इस तरह से है आपका देख सकते हो काफी compact है यह मतलब jeans में front pocket में छोटे वाले pocket में भी आ जाएगा I hope so this video is useful to you आपका दिन सूपर है धन्यवाद जई हिंट